Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
Pakistan और चीन की हरकतों को देखते हुए भारत लगातार नई मिसाइलों का परीक्षण कर रहा है। फिर चाहे वो जमीन से दागे जाने वाली मिसाइलें हों या फिर फाइटर जेट से दागी जाने वाली मिसाइल या फिर भारतीय नौसेना की मिसाइलें हों, हर जगह भारत ने अपनी तैयारी बराबर रखी हुई है। और ऐसे में DRDO ने हाल ही में smart missile का सफल परीक्षण किया। इससे पहले अग्नि मिसाइल का परीक्षण किया गया। एक रहस्यमयी मिसाइल भी थी जिसके बारे में किसी को ज्यादा जानकारी नहीं। लगातार मिसाइलों का ही परीक्षण हो रहा, कभी जमीन से, कभी जहाज से, कभी हवा से तो कभी पनडुब्बी से। भारतीय मिलिट्री को आसमान, जमीन और जल तीनों जगहों पर परमाणु वॉरहेड से लैस हथियार तैनात करने होंगे, तब जाकर पाकिस्तान और चीन की चालों पर विराम लगेगा। कम से कम हमले का जवाब देने की ताकत तो होगी। अगर बात करें भारतीय नौसेना की, तो भारतीय नौसेना के पास फिलहाल पनडुब्बियों में सबसे ज्यादा भरोसेमंद के सीरीज है। भारत के पास फिलहाल K4 submarine launch ballistic मिसाइलों का जखीरा है। इनकी रेंज 750 से 3500 किलोमीटर है, लेकिन अब जब नौसेना नई पनडुब्बियां बना रही तो उसे नई मिसाइलों की भी जरूरत होगी। ऐसे में K5 और K6 SLBM मिसाइलों की जरूरत है ताकि ज्यादा रेंज तक हमला किया जा सके। इसके अलावा अग्नि 5 सीरीज की SLBM इस्तेमाल की जा सकती है। अग्नि 5 मिसाइल की ताकत को पूरी दुनिया जानती है। इसकी रेंज में पूरा पाकिस्तान और आधा चीन आता है। अगर इसकी खूबियों की बात करें तो इसकी रेंज 7 से 8000 किलोमीटर है। इसमें एक साथ कई वॉरहेड लगाए जा सकते हैं। ये MIRV तकनीक से लैस है। एक ही मिसाइल से 5 टारगेट्स को हिट किया जा सकता है। इसमें 400 किलोग्राम वजनी परमाणु या पारंपरिक हथियार लगा सकते हैं। इसकी अधिकतम गति 30,000 किलोमीटर प्रति घंटा से ज्यादा है। वहीं अगर बात करें K5 missile की, तो इस मिसाइल को देश में ही डेवलप किया गया है। इसमें 2000 किलोग्राम वजनी वॉरहेड लगा सकते हैं। इसकी रेंज 5 से 6000 किलोमीटर है। इसे फिलहाल अरिहंत क्लास सबमरीन और S5 class submarine में लगाया गया है। भविष्य में अन्य पनडुब्बियों में लगाया जा सकता है। बात करें अगर K6 missile की, तो ये मिसाइल अभी बनाई जा रही है। 39 फीट लंबी इस मिसाइल में 3000 किलोग्राम वजनी परमाणु हथियार लगा सकते हैं। इससे कई टारगेट्स पर निशाना लगाया जा सकता है। इसकी रेंज 8 से 12,000 किलोमीटर होगी। इसे S5 submarine में लगाने की योजना है। हालांकि देखा जाए तो रक्षा के क्षेत्र में भारत जोरों शोरों से खुद को तैयार रख रहा है। सीमा पर पाकिस्तान, चीन की हरकतों को देखते हुए भारत लगातार हथियारों का निर्माण कर रहा और तो और मिसाइलों के परीक्षण भी कर रहा। खैर, आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.